ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। दोस्तों, वो कहते हैं ना कि भगवान आपको हर चीज़ सही वक्त पे देते हैं, और वो हुआ। ये जो खुशी इस वक्त पूरे देश के चेहरे पे है, ये चार साल पहले भी आ सकती थी, लेकिन नहीं आई, क्योंकि हर चीज़ सही समय पर होनी थी। और अब जब वो खुशी हमें मिल गई है, तब हमें समझ आ रहा है कि हाँ, वो चार साल का जो जो स्ट्रगल था, वो चार साल पहले वो चीज़ नहीं हुई, अब हुई है तो क्यों हुई है। और ऐसी खुशी हमें मिली है दोस्तों कि हर जगह भी वही बात चल रही है, वही चर्चा चल रही है, और अभी कुछ समय तक वही चर्चा जो है वो चलती रहेगी। हमारे साइंटिस्ट, हमारे इंजीनियर्स की जो मेहनत है वो फाइनली रंग लेके आई है दोस्तों। लेकिन अभी भी क्या है कि कुछ लोग ऐसे हैं जिनको ये देश और इस देश के जो सफल लोग हैं वो भी शून्य पे ही दिखाई देते हैं। दोस्तों, उससे बड़े अफसोस की बात यह है कि वो लोग भी नेशनैलिटी में इंडिया लिखते हैं। वो भले नेशनैलिटी से इंडिया हो, लेकिन नेशनलिज्म से इंडियन बिल्कुल नहीं है दोस्तों। Prakash RAJ जैसे भड़वे को तो उसका कुत्ता भी नहीं पूछता दोस्तों, उसके कुत्ते भी उसकी इज्जत नहीं करता। इस जैसे व्यक्ति की तो मुझे नहीं लगता कि बॉलीवुड में क्या किसी भी इंडस्ट्री में कोई ज़रूरत होनी चाहिए। आपको प्रधानमंत्री से इतनी घृणा है कि आपको हमारे देश के साइंटिस्ट, इंजीनियर्स, हमारे देश के जो जो सफल लोग हैं उनसे घृणा हो जाएगी, जो काबिल लोग हैं उनसे घृणा हो जाएगी। इतनी नफरत, कमाल बात है। अगर ऐसे लोग हमारे देश में मौजूद हैं दोस्तों, तो उससे बड़ी शर्म की बात यह है कि ऐसे लोगों को काम भी मिल रहा है। बॉलीवुड सामने आए और ऐसे लोगों को बायकॉट करें। ये बात साबित हो जाती है दोस्तों कि जाहिल होना या पढ़ा लिखा होना किसी डिग्री का मोहताज नहीं है। आपका करेक्टर जो है वो डिसाइड करता है कि आप पढ़े लिखे हो या नहीं हो, आप जाहिल हो या नहीं हो। और Prakash RAJ एक जाहिल आदमी है, ये बात सत्य है। खैर दोस्तों, ये मूवमेंट जो है ये हमारे देश के लिए बहुत बड़ी मूवमेंट है। कल isro के जो यूट्यूब चैनल है उस पर 80 लाख लोगों ने, यानी 8 मिलियन लोगों ने उसको लाइव देखा है। chandryaan3 की लैंडिंग जो है वो 80 लाख लोगों ने सिर्फ यूट्यूब पे लाइव देखी है, एक चैनल पे। दोस्तों, जो बाकी लोग हैं, जो हम जैसे जो टीवी पे देख रहे थे या किसी और माध्यम से देख रहे थे, उनकी संख्या तो हम गिन भी नहीं सकते हैं। कहना मतलब यह है कि पूरा देश जश्न जश्न के माहौल में है और इस महीने तो वैसी अच्छी खबरें आई हैं। ये हम चाहते हैं कि ये खबरों का, अच्छी खबरों का और अच्छी सफलताओं का जो है वो सिलसिला हमारे लिए, हमारे देश के लिए बना रहे और साल के अंत तक हमें कुछ अच्छी खबरें मिल जाएं दोस्तों। ये माहौल जो है अभी जो बन चुका है ये बहुत अच्छा है और ऐसे Prakash RAJ जैसे चूतियों को हमें इग्नोर करना चाहिए। इससे हमारे साइंटिस्ट, हमारे इंजीनियर्स का जो मनोबल है वो गिर सकता है। ऐसे लोगों को तवज्जो देके। खैर चलो दोस्तों, अपना ख्याल रखिएगा, जहाँ है सुरक्षित रहिएगा। जय हिंद, जय भारत, जय सनातन।